Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन आर्मी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में, साथ में सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में और आप इसमें कैसे आवेदन कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपको देखने को मिल जाएगी, वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Jobrasta डॉट कॉम का, वहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं तो आप इसमें ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर मीन्स रोजगार समाचार में जारी किया गया है और इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा। वहां पर जाकर आप नोटिफिकेशन को चेकआउट कर सकते हैं, रीड आउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे इस वीडियो में Bengal engineer group means BEG की यहां पर नोटिफिकेशन के बारे में और इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये इसका ऑफिशियल नोटिस है जो कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जारी हुआ है 12 से 18 मार्च 2022 में। Government of India, ministry of defence, Bengal engineer group and centre Roorkee की ये नोटिफिकेशन है जो कि डिफेंस सिविलियन एम्प्लॉयज के लिए निकाली गई है। इसमें फ्रेंड्स जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं, इंडियन नेशनल कैंडिडेट हैं, वो इसमें friends A four size paper पर इसका जो, जो आपका यहाँ पर फॉर्म है उसके थ्रू आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले वैकेंसी है यहाँ पर फ्रेंड्स आपके एलडीसी की, जहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपके चार रहेंगी। 18 से 25 साल आपका एज क्राइटेरिया है, 12वीं क्लास पास आउट होना जरूरी है और डिजायरेबल में आपसे इंग्लिश टाइपिंग या फिर हिंदी टाइपिंग आपसे मांगी गई है। इसके अलावा स्टोर कीपर की वैकेंसी है, तीन पोस्ट आपकी यहाँ पर रहेंगी। 18 से 25 साल आपका एज क्राइटेरिया है, higher secondary ten plus two pass out होना आपका जरूरी है और एक साल का आपके पास एक्सपीरियंस है, कंप्यूटर की नॉलेज है तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। बाकी ये डिजायरेबल है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन मैंडेटरी होती है अप्लाई करने के लिए। इसके बाद है सिविल ट्रेड इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी, तो यहाँ पर देखिए टोटल पोस्ट है तीन, 18 से 25 साल एज क्राइटेरिया रहेगा। मैट्रिकुलेशन पास आउट होना आपका जरूरी है, साथ में आपके पास इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से फ्रेंड्स जो आईटीआई होती है वो आपके पास होनी चाहिए रिलेवेंट ट्रेड में। इसके बाद कुक की जो वैकेंसी है यहाँ पर 19 वैकेंसीज रहेंगी, मैट्रिकुलेशन पास आउट होना और साथ में इंडियन कुकिंग की नॉलेज आपको होनी चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स MTS की वैकेंसी है, वॉचमैन की, गार्डनर और सफाई मैन की। तो यहाँ पर देखिए पांच वॉचमैन के लिए है, पांच ही गार्डनर के लिए है और चार सफाई वाला की वैकेंसीज आपकी रहती हैं। दसवीं क्लास पास आउट होना आपका जरूरी रहेगा। लेस्कर की दो वैकेंसीज हैं, मैट्रिकुलेशन पास आउट होना जरूरी है। वॉशरमैन की तीन वैकेंसीज हैं, मैट्रिकुलेशन पास आउट होना जरूरी है। बार्बर के लिए चार वैकेंसीज हैं, मैट्रिकुलेशन पास आउट होना जरूरी है। इसमें फ्रेंड जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो आपकी 52 रहेंगी। कैटेगरी वाइज वैकेंसीज आपको यहाँ पर दी गई हैं। अगर S C S T O B C में अगर वैकेंसीज नहीं है तो आप जनरल में अप्लाई कर सकते हैं।
मेनली दसवीं पास होना, बारहवीं पास होना आपका जरूरी रहेगा अप्लाई करने के लिए। एज क्राइटेरिया अठारह से पच्चीस साल रहता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है डॉक्यूमेंट्स या फोटोग्राफ जो कि एप्लीकेशन फॉर्म के साथ रिक्वायर्ड रहेगा, तो सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपको सेंड करनी होंगी, जिसमें मैट्रिकुलेशन या फिर टेंथ का पास सर्टिफिकेट आप सेंड करेंगे सभी पोस्ट के लिए। इसके बाद आपका ten plus two pass certificate, ITI certificate, passing certificate, diploma, graduation या पीजी का, Aadhaar card and PAN card, experience certificate, caste certificate, इसके अलावा EWS certificate, disability certificate, discharge certificate, तो जो भी आपका यहाँ पर एप्लीकेबल है वो आपको सेंड करना होगा। साथ में आपको फ्रेंड्स एप्लीकेशन फॉर्म के साथ दो सेल्फ एड्रेस एनवलप भी सेंड करने होंगे, जिसपे बाईस रुपए के पोस्टल स्टाम्प लगे होने चाहिए। एडमिट कार्ड भी फ्रेंड्स आपको प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में ए फोर साइज पेपर पर सेंड करना होगा और आपके रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको सेंड करनी होगी, एप्लीकेशन फॉर्म पे इंक्लोज करनी होगी और दो एडिशनल फोटो आपको सेंड करनी होगी। तो ये फ्रेंड्स आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सेंड करनी है तो ही आपका फॉर्म यहाँ पर वैलिड माना जाएगा। एज क्राइटेरिया अठारह से पच्चीस साल है, जो कि क्लोजिंग डेट पर काउंट होगा। अब क्लोजिंग डेट क्या है इसके बारे में अगर बात करें तो फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी, जिसमें आपसे कहा गया है लास्ट डेट जो है वो फ्रेंड्स थर्टी डेज रहेगी जब भी आपका ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आएगी अपडेट। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये अपडेट है ये फ्रेंड्स आपकी जारी हुई है बारह से अट्ठारह मार्च दो हज़ार बाईस से, तो बारह मार्च से आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं और तीस दिन तक आप इस फॉर्म को सेंड कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं अगर आप एप्लीकेबल हैं तो। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपसे कहा गया है मैक्सिमम सिक्सटी कैंडिडेट पर वैकेंसी बुलाई जाएंगी रिटन एग्जामिनेशन के लिए, और यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे कहा गया है सिमिलर मैक्सिमम टेन कैंडिडेट बुलाए जाएंगे स्किल टेस्ट के लिए। अब यहाँ पर आपसे कहा गया है देखिए स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन मीन्स इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसीजर फ्रेंड्स यहाँ पर होगा बेस ऑफ मेरिट, जिसमें आपका जो रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, इसके बेसिस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। रिटन टेस्ट फ्रेंड्स यहाँ पर चार सेक्शन या चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला पार्ट है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, पच्चीस क्वेश्चन होंगे पच्चीस मार्क्स के। जनरल अवेयरनेस के पचास क्वेश्चन होंगे पचास मार्क्स के, जनरल इंग्लिश के पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के रहेंगे। ओवरऑल आपको दो घंटे का समय मिलेगा। एक क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके एक नंबर का है, नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ की रहेगी, मतलब जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स की आपके यहाँ पर रहने वाली है। Question paper English and Hindi दोनों ही लैंग्वेज में आपको अवेलेबल होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स जो सिलेबस है एलडीसी स्टोर कीपर या फिर जो आपका यहाँ पर सीटीआई है, इनके लिए फ्रेंड्स आपको बताया गया है जो लेवल है वो टेन प्लस टू और टेंथ लेवल का रहेगा पोस्ट वाइज, क्योंकि एलडीसी स्टोर कीपर के लिए बारहवीं रिक्वायर्ड है तो बारहवीं लेवल का होगा, बाकी पोस्ट के लिए मैट्रिकुलेशन है तो मैट्रिकुलेशन लेवल का आपका यहाँ पर होने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप इसको कंप्लीट कर लेंगे, इसके बाद आपको बुलाया जाएगा फ्रेंड्स प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए या फिर टाइपिंग टेस्ट के लिए जो कि एलडीसी के लिए है।
इसके बाद ही आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन होगा। सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फ्रेंड्स, यहाँ पर जो परफॉर्मा आपको दिया गया है उसके साथ जो भी सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है वो आपको फ्रेंड्स सेंड करने होंगे दिए गए इस एड्रेस पर, जो कि है the commandant Bengal engineer group and centre Roorkee Uttarakhand पे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये फॉर्म है ये आप रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट के थ्रू सेंड कर सकते हैं और जो मेन एनवलप होगा उस पर आपको application for the post of और इस कैटेगरी आपको मेंशन करनी होगी। इसके बाद प्लेस ऑफ रिटन टेस्ट या स्किल टेस्ट आपका यहाँ पर जो उत्तराखंड है वहीं पर ही होने वाला है। इसके बाद यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जिनको आप रीड आउट कर सकते हैं। इसके बाद आप बात करते हैं इसके एप्लीकेशन फॉर्म की। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको फोटो लगानी है, फोटो आपको सेल्फ अटेस्टेड करनी होगी, मतलब क्रॉस साइन आपको उस पर करना होगा। पोस्ट अप्लाइड फॉर, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसकी जानकारी देनी है। इसके बाद कैटेगरी आपको मेंशन करनी है, नेम ऑफ द कैंडिडेट जो कि मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट मतलब दसवीं की मार्कशीट के अकॉर्डिंग है, ब्लॉक लेटर्स में आपको लिखना होगा। इसके बाद आपको फादर या हस्बैंड नेम देना है। आप अगर एम्प्लॉयमेंट ऑफिस मीन्स रोजगार कार्यालय में रजिस्टर हैं तो उसकी जानकारी आपको प्रोवाइड करनी होगी। नेक्स्ट जो छठा और सातवां ऑप्शन है ये आपके एड्रेस का है। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस है जो आपके डॉक्यूमेंट जहाँ के हैं, तो वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपका वैलिड मोबाइल नंबर, इसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका मैरिटल स्टेटस क्या है, लास्ट डेट पर आपकी एज क्राइटेरिया काउंट कर कर आप मेंशन करेंगे। जेंडर आपको देना है, nationality, Aadhaar card number, PAN card number आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस या नो कर सकते हैं और अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके अलावा पीएच कैंडिडेट हैं तो यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद क्वालिफिकेशन की जानकारी देनी है तो टेंथ, ट्वेल्थ, आईटीआई जो भी आपका एप्लीकेबल है, पासिंग ईयर, बोर्ड का नाम और परसेंटेज आपको मेंशन करनी होगी। साथ में इनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी सेल्फ अटेस्टेड करके आपको अटैच करने होंगे। कोई एक्सपीरियंस आपके पास है तो अपनी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। नीचे आपको डिक्लेरेशन है जिसमें आप डेट एंड प्लेस मेंशन करेंगे और यहाँ पर सिग्नेचर करेंगे। दो रिसेंट सेल्फ अटेस्टेड फोटोग्राफ आपको सेंड करनी है और जो अटेस्टेड कॉपी जैसे आप टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, कास्ट सर्टिफिकेट, आपकी आईडी प्रूफ ये आप यहाँ पर सेंड कर रहे हैं, इसकी जानकारी आप यहाँ प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स ये आपका ऑफिस यूज के लिए रहेगा तो आपको ये फिल नहीं करना। इसके बाद फ्रेंड्स क्या वजह से आपके फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है इसकी जानकारी आपको दी गई है, तो जो भी आपको यहाँ डिटेल दी गई है वो आपका मेंशन करना जरूरी रहेगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आप आएंगे, यहाँ पर एडमिट कार्ड का परफॉर्मा है जो कि कैपिटल लेटर्स में आपको फिल करना है। यहाँ पर भी आप फोटो लगाएंगे, किस पोस्ट के लिए और किस कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं, नाम, father name, date of birth, gender, Aadhaar card number, कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क और आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस वो आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद ये ऑफिस यूज के लिए है तो आपको इसको फिल करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये आपका फ्रेंड्स एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है, कैसे अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी प्रोवाइड कर दी है। अगर फ्रेंड्स आपको हमारी अपडेट पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो फ्रेंड्स इसके लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.